गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके YouTube channel current GK with revision. Myself Rakesh Kumar. आज है थर्टीन फरवरी और बात करते हैं आज के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की। सो सबसे पहले लास्ट वीडियो के रिवीजन की। So first question, VLCC Femina Miss India World 2020 का जो ताज है वो किसे पहनाया गया? सो मानसा वाराणसी जो कि तेलंगाना की रहने वाली है, उन्होंने ये ताज पहनाया गया है और मिस इंडिया 2020 ये बनी है। यदि इसी तरह से बात करते हैं सेकंड पोजीशन पे जो रही वो हरियाणा की मानिका श्योकांत रही है। थर्ड पोजीशन पे उत्तर प्रदेश की मान्या सिंह इसमें रही है। फिर बात करते हैं कर्नाटका राज्य के इकतीसवें जिले का नाम क्या है? सो विजयनगर नाम है और ये जो बिलराई डिस्ट्रिक्ट है वहाँ का उससे अलग होकर बना है। फिर बात करते हैं यूएई का जो मंगल मिशन है वो अभी वहाँ की जो मंगल प्लानेट है, मंगल ग्रह, उसकी ऑर्बिट के अंदर ये पहुँच चुका है। फिर बात करते हैं कौन से हवाई अड्डे को एसीआई का voice of the customer award से सम्मानित किया गया। सो बेंगलुरु के जो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं किसने wild photographer of the year people choice award प्रतियोगिता के अंदर फर्स्ट पोजीशन प्राप्त की। सो ऑस्ट्रेलिया के रॉबर्ट इरविन ने पर्टिकुलर ये अवार्ड जीता है। फिर बात करते हैं international day of women and girls in science and world Unani day जो है पर्टिकुलर इलेवेंथ फरवरी को मनाया गया था। फिर बात करते हैं M R F tyres I C C men's test player ranking में कौन सा प्लेयर जो है वो शीर्ष पोजीशन पे रहा है। सो न्यूजीलैंड के जो कैप्टन है केन विलियमसन इस लिस्ट के अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रहे हैं और विराट कोहली जो है इस लिस्ट के अंदर फिफ्थ पोजीशन पे रहे। फिर बात करते हैं इंडिया रेटिंग के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21-22 के लिए जो भारत की GDP दर है वो 10.4% रहने का अनुमान इसके द्वारा लगाया गया है। अब बात करते हैं आज के वीडियो के फर्स्ट क्वेश्चन की। सो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव रॉटरडैम 2021 के फिफ्टींथवें एडिशन के अंदर किस फिल्म ने टाइगर अवार्ड जीता है? सो तमिल की एक मूवी है कुजंगल, उसके द्वारा पर्टिकुलर ये अवार्ड जीता है और ये भारत की दूसरी ऐसी मूवी है जिसने ये अवार्ड जीता है। इससे पहले ये जो अवार्ड है मलयालम भाषा की जो मूवी है दुर्गा, उसके द्वारा ये अवार्ड जीता गया था। फिर बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी बात करते हैं, जैसे लगान की बात करते हैं तो ये मूवी आमिर खान इसके अंदर एक्टिंग की थी और ये जो भारत की मूवी थी लास्ट मूवी थी जो कि ऑस्कर के लिए नामांकित हुई थी। और गांधी मूवी की बात करते हैं तो ये पहली ऐसी मूवी थी जो जिसको ऑस्कर अवार्ड मिला था भारत की तरफ से। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सो अभी हाल ही में मांडू महोत्सव का आयोजन जो है वो किस राज्य के अंदर किया जा रहा है या कौन सा राज्य कर रहा है? सो मध्य प्रदेश के अंदर पर्टिकुलर इसका आयोजन किया जा रहा है और ये जो महोत्सव है पर्टिकुलर थर्टीन से फिफ्टीन फरवरी तक का इसका आयोजन किया जाएगा। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी, जैसे कि तमिलनाडु की बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ समय पहले भी जो पोंगल फेस्टिवल है वो मनाया गया था। उड़ीसा की बात करते हैं तो यहाँ पर भारत का पहला फायर पार्क का उद्घाटन किया गया। कर्नाटका की बात करते हैं तो यहाँ पर अभी थर्टी फर्स्ट में जो डिस्ट्रिक्ट है उसका निर्माण वहाँ पर किया गया है। अब अपनों ने यहाँ पर बात की है मध्य प्रदेश राज्य के बारे में। सो बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। यहाँ पर आपको इंडिया का मैप शो किया गया है और ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है मध्य प्रदेश का शो किया गया है। मध्य प्रदेश के साथ इंडिया के डिफरेंट स्टेट जैसे कि राजस्थान हुआ, यूपी हुआ, छत्तीसगढ़ हुआ और अपने महाराष्ट्र हुआ और गुजरात हुआ। टोटल ये फाइव स्टेट्स है जिनकी बाउंड्री इसके साथ टच होती है। फिर अपने बात करते हैं मध्य प्रदेश राज्य के बारे में। सो यहाँ की जो कैपिटल है भोपाल है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के शिवराज सिंह जी चौहान, गवर्नर यहाँ की आनंदीबेन पटेल। फॉर्मेशन जो हुआ फर्स्ट नवंबर 1956 को हुआ था। हाईएस्ट पीक जो है वो धूपगढ़ है। डांस यहाँ का जावरा डांस, मटकी आधा, खाद नाच, फूल पत्ती, गिरिधा डांस, सेलारकी डांस और सेला धोनी और मांच डांस यहाँ के काफ़ी फेमस डांसेज हैं। नेशनल पार्क की बात करते हैं तो कान्हा नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क प्रेजेंट है, Madhav, Sanjay Van Vihar, Panna, Satpura Pench, Mandla plant fossils national park यहाँ पर प्रेजेंट है। फिर यदि अपने बात करते हैं जो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, यहाँ पर अभी हॉट बैलून एयर सफारी जो है वो भी यहाँ पर स्टार्ट की गई है। फिर यदि विधानसभा की बात करते हैं तो 230 सीट्स, लोकसभा की 29 और राज्यसभा की 11 सीट्स यहाँ पर प्रेजेंट है। अब यदि अपने बात करते हैं करंट न्यूज़ ऑफ मध्य प्रदेश में, सो यहाँ पर भारत का पहला जो तैरता सोलर पावर प्लांट है वो यहीं पर इसका आयोजन डिज़ाइन किया जा रहा है, जो कि नर्मदा रिवर के ओमेश्वर जो है वहाँ पर इसका आयोजन किया जा रहा है। फिर बात करते हैं यहाँ पर गाय मंत्रालय भी बनाया गया, किसान कल्याण योजना यहाँ पर स्टार्ट की गई, रोजगार सेतु योजना यहाँ पर स्टार्ट की गई है। भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक भोपाल के अंदर बनाया गया। एफ आई आर आपके द्वार स्कीम जो है वो यहाँ पर स्टार्ट की गई। पंच परमेश्वर योजना यहाँ पर स्टार्ट की गई है। कर्मवीर मेडल जो है वो यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा यहाँ के पुलिसकर्मियों को। और Rewa ultra mega so, solar power plant है वो भी यहीं पर डिज़ाइन किया जा रहा है। थैंक्स मोम वृक्षारोपण यहाँ पर स्टार्ट किया गया हरियाली को बढ़ावा देने के लिए। मिड डे मील प्रदान करने वाला जो पहला राज्य भी मध्य प्रदेश ही बना था। भारत का पहला और दुनिया का दूसरा जो पैदल सैनिक संग्रहालय है या फिर जिसको अपने इन्फेंट्री म्यूजियम कहते हैं वो भी यहीं पर बनाया जा रहा है। और गंदगी भारत छोड़ो अभियान जो कि एनटीपीसी के एग्जाम के अंदर पूछा गया था कि ये किस राज्य से रिलेटेड है, वो भी यहीं पर मध्य प्रदेश के अंदर स्टार्ट किया गया। अब अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सो अभी किस देश ने कम दूरी की सतह से सतह पर मार करने वाली जो बैलिस्टिक मिसाइल है उसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? सो पाकिस्तान कंट्री के द्वारा बेसिकली इसका आयोजन किया गया था। और ये जो है मिसाइल है जो इसकी रेंज जो है लगभग अराउंड 490 किलोमीटर्स की है और इसके थ्रू आप लैंड और जो मैरीन होता है समुद्र, उसके अंदर टारगेट कर सकते हैं। फिर जो बाकी के ऑप्शंस दिए गए हैं उनकी बात करते हैं, जैसे यूएई की बात करते हैं तो इसके द्वारा भी जो मंगल मिशन लॉन्च किया गया था वो मंगल की जो ऑर्बिट है वहाँ पर पहुँच चुका है। और ये बांग्लादेश की बात करते हैं तो फोर्टीन्थ नंबर का इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल बाल महोत्सव जो है वो यहाँ पर इसका आयोजन किया गया। अफगानिस्तान की बात करते हैं तो इंडिया के द्वारा अफगानिस्तान के ऊपर सहतूत डैम जो है वहाँ पर बनाया जाएगा। फिर बात करते हैं, अपनों ने यहाँ पर बात की है पाकिस्तान के बारे में, सो बात करते हैं पाकिस्तान कंट्री की। यहाँ पर आपको पाकिस्तान का मैप शो किया गया है, ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है पाकिस्तान के साथ डिफरेंट कंट्री जैसे कि ईरान हुआ, अफगानिस्तान हुआ, तजाकिस्तान हुआ और इंडिया हुआ, इनकी बाउंड्री इसके साथ टच होती है। ये वाला जो पोर्शन अपन को दिखाया जा रहा है ये पीओके कहलाता है। फिर अपने बात करते हैं कैपिटल यहाँ की इस्लामाबाद है, करेंसी यहाँ पर पाकिस्तानी रुपया चलती है। प्रेसिडेंट जो है यहाँ के आरिफ अलवी जी है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है और उनकी पार्टी का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो कि एनटीपीसी के शिफ्ट के अंदर ये इसके बारे में पूछा गया था। और इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं तो इमरान खान की जो पार्टी है इसका जो चुनाव चिन्ह है वो बैट है। फिर अपने बात करते हैं यहाँ के जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे लियाकत अली खान है, Muslim man of the year का अवार्ड जो है वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जी को मिला था। और पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है उसको मजलिस ए शोरा के नाम से जाना जाता है, जो कि वर्ल्ड की पहली ऐसी पार्लियामेंट है जो कि पूरी तरह से सोलर पावर से संचालित होती है। फिर यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GKwithrevision चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो अभी हाल ही में इंडिया टॉय फेयर 2021 के लिए एक आधिकारिक वेबसाइट को लॉन्च किया गया है। सो इसका जो उद्घाटन है वो रमेश पोखरियाल जो कि शिक्षा मंत्री है उनके द्वारा, स्मृति जुबानी ईरानी जो कि कपड़ा मंत्री है उनके द्वारा और पीयूष गोयल जो कि हमारे देश के उद्योग मंत्री है उन सभी के द्वारा पर्टिकुलर इसको लॉन्च किया गया है। सो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। और ये जो टॉय फेयर है बेसिकली ये ट्वेंटी सेवन फेब से स्टार्ट होगा और टू मार्च तक, सेकेंड मार्च तक इसका आयोजन किया जाएगा और ये पर्टिकुलर वर्चुअली लॉन्च ही इसका आयोजन किया जाएगा। और ये जो वेबसाइट लॉन्च की गई है लिखी गई है W W W dot the India toy fair dot in नाम से इसको लॉन्च किया गया है। सो भारत को टॉय के मामले में फर्स्ट पोजीशन पे या मैन्युफैक्चरर हब को बनाने के लिए पर्टिकुलर इस मेले का आयोजन किया जा रहा है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो अभी हाल ही में समर्पण दिवस मनाया गया। ये जो दिवस है पर्टिकुलर किस व्यक्ति से संबंधित है? सो राइट आंसर होगा दीनदयाल उपाध्याय जी से पर्टिकुलर ये संबंधित है। दीनदयाल उपाध्याय जो कि भारतीय जनसंघ के एक लीडर थे, लीडर थे, उनकी जो डेथ एनिवर्सरी है उसके लिए पर्टिकुलर ईयर डे मनाया जाता है। फिर अपने बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी, जैसे महात्मा गांधी जी की बात करते हैं तो इनकी जो डेथ एनिवर्सरी थी उसको अपने शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी तरह से भगत सिंह हुआ, सुखदेव हुआ, राजगुरु हुए, सो सभी इनको भी जिस दिन मृत्यु हुई थी या फांसी दी गई थी उनको भी अपने शहीद दिवस के रूप में मानते हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो Agon life के एमडी एंड सीईओ है जो किसे नियुक्त किया गया? सो सतीश्वर बालाकृष्ण जी को पर्टिकुलर इसके लिए नियुक्त किया गया है। Agon life जो है पर्टिकुलर इसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर प्रेजेंट है। उसकी जो स्थापना हुई थी वो 2008 के अंदर पर्टिकुलर इसकी स्थापना हुई थी। फिर बाकी के जो ऑप्शन है उनकी बात करते हैं, जैसे एस एन सुब्रमण्यम की बात करते हैं तो इनको राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में भी बनाया गया। ओकोंजो इवेला जो कि नाइजीरिया के रहने वाली है और इनको W T A W T O का जो डीजी है वो नियुक्त किया गया है। माइकल ब्लूमबर्ग की बात करते हैं तो ये अमेरिका के रहने वाले हैं और इनको यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो अध्यक्ष हैं एंटोनियो गुटेरेस के द्वारा अमेरिका की तरफ से जो पर्यावरण राजदूत को नियुक्त किया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। SBI के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021 के लिए जो भारत की GDP दर रहने का अनुमान लगाया गया है वो 7.0 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया था। इससे पहले ये जो अनुमान लगाया गया था माइनस सेवन पॉइंट फोर परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया, लेकिन अभी जो इकोनॉमी चल रही है उसको देखते हुए ये जो अनुमान लगाया गया है माइनस सेवन पॉइंट जीरो परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। फिर यदि अपने बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शन की, जैसे सेवन पॉइंट सेवन परसेंट की बात करते हैं तो एस एंड पी क्रिसिल के द्वारा इसकी उम्मीद लगाई गई है और 8 परसेंट जो है वो एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा लगाई गई है। 9.9 की यदि अपने बात करते हैं तो ये OECD के द्वारा लगाया गया है और OECD का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस के अंदर प्रेजेंट है। और इसके बारे में NTPC के अंदर जो कई शिफ्टों के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है कि OECD का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर प्रेजेंट है। फिर यदि अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, सो अभी हाल ही में एक पुस्तक लिखी गई जिसका नाम है turn around India 2020 surmounting past legacy. पुस्तक के जो लेखक है वो कौन है? सो आर पी गुप्ता जी इस पुस्तक के लेखक हैं और इस पुस्तक का जो विमोचन किया गया जुअल ओराम जी के द्वारा किया गया जो कि एक मिनिस्टर है। फिर यदि अपने बाकी के ऑप्शन है जैसे उनकी बात करते हैं, दलाई लामा जी की बात करते हैं, दलाई लामा जी के द्वारा भी हाल ही में our only home climate appeal to the world नाम से पुस्तक लिखी गई। इसी के साथ साथ the little book of encouragement नाम से पुस्तक भी लिखी गई है। इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं हंटर बिडेन के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है उसके बारे में आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि इनके द्वारा भी हाल ही में कौन सी पुस्तक लिखी गई है। और जो भी पर्सन मुझे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स के अंदर बताएगा उसका फोटो नेक्स्ट वीडियो के अंदर पब्लिश किया जाएगा। फिर यदि अपने बात करते हैं।
मोहम्मद हमीद अंसारी जी की। सो इनके द्वारा भी हाल ही में be many by many a happy accident recollection of a life नाम से पुस्तक लिखी गई है। फिर बात करते हैं लास्ट वीडियो के रिवीजन की। So first question 300 test wicket लेने वाले तीसरे भारतीय पेसर का नाम ईशांत शर्मा जी है। फिर बात करते हैं थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड जो है वो उड़ीसा के अंदर स्थापित किया गया। किस देश में भारत ने सहतूत बांध का निर्माण करेगा? सो अफगानिस्तान के अंदर। हाल ही में किस शहर में राष्ट्रीय बागवानी मेला स्टार्ट किया गया? सो बेंगलुरु के अंदर। ब्लूमबर्ग इनोवेशन इंडेक्स में शीर्ष पर जो है साउथ अफ्रीका रहा और उसके अंदर इंडिया जो है फिफ्टी पोजीशन पे रहा है। इसी तरह से टेंथ फरवरी को पर्टिकुलर विश्व दलहन दिवस जो है वो मनाया गया। फिर बात करते हैं किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा स्टार्ट की, सो दिल्ली के द्वारा स्टार्ट किया गया है और यहाँ के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। फिर बात करते हैं by many a happy accidental recollection of a life पुस्तक के जो लेखक है वो मोहम्मद हमीद अंसारी जी है। फिर ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GK with revision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर जो क्वेश्चंस और आंसर आपको दिखाए गए हैं, आज के क्वेश्चंस और आंसर्स हैं। यहाँ पर फोटो ऑफ द कैंडिडेट की जगह उस पर्सन का फोटो यहाँ पर पब्लिश किया जाएगा जो कि आज के वीडियो के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर मुझे कमेंट्स के अंदर बताएगा। फिर at the last thanks for watching, thank you, thank you.